बरोद रोड पर लोकायुक्त ने पटवारी को रंगे हातों रिश्वत लेते किया गिरफतार मामला दर्ज बड़ी कबर पुलिस्ताना बैराड शेत्र के अंदरगात आने वाले नगर के बरोड रोड पर लोकायुक्त की टीम ने एक पटवारी लीलाधर माहोर को 15,000 रुपए के रिश्वत लेते रंगे हातों गिरफतार करने में सफलता हासिल की है आपको बता दे कि विगत कुछ दिनों से खेरपुरा गाउं के एक आदिवासी से जमीन के पटे देने के अवज में पटवारी लीलाधर माहोर की द्वारा 20,000 रुपए रिश्वत की मांग की थी जिसके बाद फर्यादी ने ग्वालियर लोकायुक्त विभाग में इसकी शिकायत दर्च कराई जिसके बाद आज वुद्वार की देर रात करीब 9 बचकर 15 मिनट पर फर्यादी उमेद आदिवासी ने लोकायुक्त विभाग की टीम के साथ मिलकर 15,000 रुपए की राशी की विवस्था कर पटवारी लीलाधर माहोर की घर पहुँचे जहां फर्यादी उमेद आदिवासी से 15,000 रुपए की रिश्वत लेते आरुपी पटवारी लीलाधर माहोर को रंगे हातों गिरफतार कर लोकायुक्त विभाग के द्वारा कारिवाही की गई है जिसमें लोकायुक्त विभाग के ज्विएसपी विनोत कुश्वाहार आगवेंदर तोमर एकवाल खान नेतराम राजोरिया बलबील सिंग अमर सिंग की अहम बोमिका रही समबाददात रमेंदर शर्मा की रिपोर्ट